हाय नमस्ते and welcome to my channel. Myself is Sreta Jha. और आज का जो मेरा topic है esic hospital में treatment स्टार्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। तो लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था esic card को कैसे चालू करें treatment के लिए। तो सबसे पहले देखिए, आपको esic hospital में treatment करवाने के लिए आपको अपना esic card को ही चालू करवाना पड़ेगा। उसके बाद आपका जो esic card में जो पैनल पैनल जो ऑफिस का एड्रेस है वहाँ पे जाके आपको एक बार चेकअप करवाना पड़ेगा। वहाँ पे जाके आपको बोलना पड़ेगा कि आपको क्या दिक्कत हो रहा है जिसके लिए आप esic hospital में चेकअप करवाना चाहते हैं। जै-, जैसे ही आप उनको बताएंगे कि आपको सोचिए ऑर्थोपेडिक का कोई दिक-, दिक्कत है, जैसे आप उनको बोलिएगा कि मुझे ऑर्थोपेडिक का दिक्कत है, मुझे इसके लिए treatment करवाना है वहाँ पे, तो वो आपको एक थ्री ए का फॉर्म देंगे। उसमें वो आपको ये आपका इंश्योरेंस नंबर मेंशन कर देंगे, आपका नाम मेंशन करेंगे और आपका डॉक्टर कब कब अवेलेबल है वो, वो वीकली डेज आपको मेंशन कर देंगे। वो जो जो डेज मेंशन करेंगे, लाइक अगर सोचिए मंगल और शुक्रवार को डॉक्टर अवेलेबल है तो आपको वो लिख देंगे। आप ये दोनों दिन में कभी एक जाके चेकअप करवा सकते हैं। जब आप पहले दिन ई एस आई, जब आप पहली बार esic hospital में चेकअप करने जाएंगे तो आपको ये थ्री ए फॉर्म जो डॉक्टर ने आपको दिया है आपको ये लेके जाना पड़ेगा। साथ ही आपको अपना esic card then लेके जाना पड़ेगा। आपको टिकट एक बनाना पड़ेगा जो कि हर esic hospital का नीचे में ही रहता है। वो टिकट बनाने के बाद आप चेकअप करवा सकते हैं उस दिन। Hope my vedio is useful. आपको मेरे साथ जुड़े रहने के लिए शुक्रिया। अगर आपको लगे कि मैंने कुछ भी मिस किया है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much.